नमस्कार साथियों, आज हम mhd 5 के पाठ्यक्रम के विषय में बातचीत करने वाले हैं। थोड़ी सी जानकारी इसके बारे में जानने वाले हैं। और यहाँ पर आप पेपर भी देख सकते हो, ये आपका पेपर है जून 2023 का। और किस तरह का पेपर आता है, किस तरह का पाठ्यक्रम है, आप तैयारी कैसे कर सकते हैं, इन सभी बातों के बारे में संक्षिप्त में हम बातचीत करने वाले हैं। बातचीत शुरू करने से पहले मुझे अपने एक साथी की याद आ गई। जब मैं ये पेपर दे रही थी तो उस समय उनको पता ही नहीं था कि ये पेपर 100 नंबर का आने वाला है या दूसरे पेपर 50 नंबर के आने वाले हैं। तो जब हम एम ए प्रीवियस ईयर करते हैं तो चार हमारे जो पेपर होते हैं, M H D two, M H D three, M H D six और एम एच डी फोर, वो सभी सौ सौ अंक के लिए उसके प्रश्न पत्र आते हैं, सौ सौ अंक के होते हैं। और हमारे दिमाग में यही रहता है कि जो हमारा एम एच डी टू का कोर्स है, यानी कि एम ए फाइनल ईयर का कोर्स है, तो वहाँ पर भी हमारे सौ सौ अंक के प्रश्न पत्र आने वाले हैं। लेकिन एम ए फाइनल जब हम करते हैं तो हमारे पास 7 पेपर होते हैं और 7 में से केवल एक पेपर ऐसा होता है जो 100 अंक का आता है, बाकी सभी 50-50 अंक के आते हैं। और एम एच डी वन के पेपर में मेरे एक साथी थी, उन्होंने सिर्फ 2 ही प्रश्न हल किए व्याख्या वाले। क्यों? क्योंकि उन्होंने इतना विस्तार से लिख दिया, उन्होंने ये ध्यान ही नहीं दिया। हालांकि पेपर में लिखा हुआ होता है कि कितना समय है और कितने अंक का आपका प्रश्न पत्र है। उन्होंने सिर्फ 2 ही प्रश्न हल किए और उनको लगा कि 100 नंबर के हिसाब से है और अभी मेरे पास बहुत टाइम है, और बाकी का प्रश्न पत्र उनका छूट गया। तो हमारे दिमाग में स्पष्ट होना चाहिए कितने हमारे पेपर हैं, कौन-कौन से हमारे पेपर हैं, कितने-कितने अंक के हमारे प्रश्न पत्र आने वाले हैं और कितना समय हमें मिलने वाला है। तो एम एच डी टू यानी कि एम एच डी फाइनल ईयर का जो कोर्स है उसमें हमारे कुल 7 पेपर होते हैं। कुल 7 पेपर होते हैं। इसमें जो 4 पेपर होते हैं वो आपको अपनी चॉइस से लेने पड़ते हैं कि आप हिंदी काव्य लेना चाहते हैं या कहानी लेना चाहते हैं या नाटक लेना चाहते हैं या उपन्यास लेना चाहते हैं। लेकिन जो 3 पेपर होते हैं वो सभी के सामान्य होते हैं। पहले 3 जो पेपर होते हैं वो हमारे सभी के सामान्य होते हैं, सभी विद्यार्थियों के पास होते हैं। तो एम एच डी वन होता है हमारे पास जो काव्य से संबंधित होता है, एम एच डी फाइव होता है जो हमारा साहित्य सिद्धांत और समालोचना से संबंधित होता है, जिसके बारे में अभी हम बातचीत करने वाले हैं, और एम एच डी सेवन जो हमारा हिंदी व्याकरण के सिद्धांतों से संबंधित होता है। तो ये 3 सभी के पास होते हैं। बाकी अगर आप कहानियाँ लेते हैं तो आपके पास एम एच डी 9, 10, 11, 12 हो जाता है। अगर आप काव्य लेते हैं या फिर आप उपन्यास लेते हैं, नाटक लेते हैं, तो उसके हिसाब से आपका जो कोर्स होता है वो बदल जाता है। तो यहाँ पर एम एच डी एक का जो प्रश्न पत्र होता है वो केवल 50 अंक का आएगा, 2 घंटे का आपको समय मिलता है। एम एच डी पाँच का जो पाठ्यक्रम है वो और साथ में उसका जो प्रश्न पत्र है थोड़ा विस्तृत है और ये 100 अंक का आता है आपका। सिर्फ एक ही paper M A final year में ऐसा होता है जो 100 अंक के लिए आता है, बाकी सभी 50-50 के हिसाब से आते हैं। एम एच डी सात भी आपका किस हिसाब से आता है? 50 अंक के हिसाब से आता है। तो ये बात आपके दिमाग में पूरी तरह से स्पष्ट होनी चाहिए कि कितने समय के लिए और कितने अंक के लिए हमारे कौन-कौन से प्रश्न पत्र इस पाठ्यक्रम में निर्धारित किए गए हैं।
mhd5 का प्रश्न पत्र आप यहाँ पर देख सकते हैं, साहित्य सिद्धांत और समालोचना। अधिकतम अंक आपके सौ होने वाले हैं, यानी कि केवल एक ही प्रश्न पत्र ऐसा है जो सौ अंक का आएगा एमए फाइनल ईयर में, बाकी सभी आपके पचास अंक के और दो घंटे के हिसाब से आपको समय मिलेगा। यहाँ पर आपको तीन घंटे मिलेंगे। और सामान्यतः अगर सभी विद्यार्थियों की बातचीत करें या उनके मत की बातचीत करें या किसी की राय लें तो ये जो प्रश्न पत्र है ज़्यादातर विद्यार्थी इसको मुश्किल मानते हैं। और इसमें जो नंबर होते हैं, अंक होते हैं, वो भी सामान्यतः बाकी के हिसाब से कम दिए जाते हैं। अगर सौ का आप प्रश्न पत्र बहुत अच्छा हल कर देते हैं और आपको सत्तर अंक मिल जाते हैं तो ये बहुत बड़ी बात मानी जाती है, क्योंकि इसमें ज़्यादातर बहुत ही कम अंक मिलते हैं और ये मुश्किल भी माना जाता है। अब इसकी तैयारी कैसे करें? अब इसको पेपर से दो दिन पहले तो हम पढ़ नहीं सकते, दो दिन पहले हम पढ़ेंगे तो हमें समझ ही नहीं आएगा क्या है, दो दिन पहले तो हम पाठ्यक्रम को भी नहीं समझ सकते। तो इस पेपर की तैयारी, हालांकि वैसे तो सभी पेपर की तैयारी हमें बहुत ही टाइम रहते हुए थोड़ी-थोड़ी करके शुरू कर देनी चाहिए और इसकी भी हमें शुरू पहले ही करनी पड़ेगी ताकि परीक्षा में कम से कम इसमें पास हो सके या फिर अच्छे अंक प्राप्त कर सके। तो जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है कि साहित्य सिद्धांत, तो हिंदी साहित्य की शुरुआत कहाँ से होती है? सिर्फ हम भारत की बात नहीं करते, पाश्चात्य साहित्य जो है उसमें कैसे शुरुआत होती है, किस तरह से जो कवि हैं वो काव्य के बारे में सोचते हैं, कौन-कौन से काव्य के लक्षण होते हैं, साहित्य की अवधारणा कहाँ से आई है, साहित्य होता क्या है, भारतीय काव्यशास्त्र के प्रमुख संप्रदाय जो हैं उनके हिसाब से साहित्य क्या होता है, अलग-अलग जो आचार्य हैं उनके मत क्या है साहित्य के विषय में। और हम सभी जानते हैं कि हिंदी साहित्य से पहले संस्कृत साहित्य होता था और संस्कृत में काव्य की रचना होती थी, वहाँ पर गद्य विधा नहीं होती थी। तो उनके जो लक्षण होते थे, उनकी जो परिभाषा है, अलग-अलग आचार्यों ने किस हिसाब से काव्य के लक्षण और परिभाषाएं दी हैं, काव्य की प्रेरणा कहाँ से मिलती है, काव्य का हेतु क्या है, किस कारण से काव्य की रचना की जाती है, काव्य का प्रयोजन क्या है, उद्देश्य क्या है और शब्द शक्ति क्या होती है। तो ये बहुत सारी बातें होती हैं जिनको विस्तार से हम पढ़ते हैं। इनकी काव्य की अवधारणा क्या होती है और भारतीय काव्य शास्त्र में ये जो प्रमुख संप्रदाय हैं इनकी क्या विचारधारा है। उसके बाद हम पढ़ते हैं पाश्चात्य काव्यशास्त्र के बारे में और पाश्चात्य काव्यशास्त्र में अरस्तु, प्लेटो, पाश्चात्य काव्यशास्त्र की शुरुआत कैसे होती है, पाश्चात्य साहित्य में किन-किन का महत्वपूर्ण योगदान है, प्लेटो का नाम हमने सुना है, अरस्तु का नाम सुना है, Longinus, John Dryden, Matthew Arnold, I A Richards, T S Eliot, Croce, ये ऐसे नाम हैं जो हमने कहीं ना कहीं सुने होंगे, लेकिन इस पाठ्यपुस्तक के माध्यम से, इस पाठ्यक्रम के माध्यम से इनके बारे में, इनकी विचारधारा के बारे में हमें जानने का अवसर मिलता है। अब पाश्चात्य काव्यशास्त्र की बात करें तो वहाँ जो पुस्तकों के नाम है थोड़े से अलग होंगे, क्योंकि भारत में जो व्यक्तियों के नाम होते हैं, स्थानों के नाम होते हैं, बिल्कुल अलग होते हैं, हमारी भाषा अलग है। पाश्चात्य साहित्य की बात करें तो पाश्चात्य की भाषा अलग है और साथ में उनके जो कवि हैं उनकी सोच है उनकी अलग होती है। तो पढ़ने में थोड़ा सा हमें दिक्कत होती है, शुरू शुरू में हम कह सकते हैं कि बोरिंग लगता है, लेकिन जब आप देखेंगे कि प्लेटो क्या सोचते थे, प्लेटो की विचारधारा क्या थी, अरस्तु जो कि उनके शिष्य थे, उनकी विचारधारा क्या थी, वो काव्य के बारे में क्या सोचते थे, किस तरह से उन्होंने काव्य को नई ऊंचाइयाँ दी। लोंजाइनस, उनके बारे में उनका जो उदात्तवाद का सिद्धांत है बहुत ही प्रसिद्ध है। जॉन ड्राइडन की आलोचना बहुत ही प्रसिद्ध मानी जाती है। जॉन ड्राइडन की जो आलोचना सिद्धांत थे, जो आलोचना दृष्टि थी, वो कैसी थी। स्वच्छंदतावादी काव्य चिंतन में वर्ड्सवर्थ और कोलरिज, ये दो बहुत ही महत्वपूर्ण नाम हैं, ये दोनों ही दोस्त हैं और इनकी विचारधारा के बारे में हम पढ़ते हैं। मैथ्यू आर्नल्ड कला के बारे में, नैतिकता के बारे में क्या विचार देते हैं। क्रोचे का अभिव्यंजनावाद बहुत ही प्रसिद्ध है। टी एस इलियट का साहित्य में क्या योगदान है। आई ए रिचर्ड्स का साहित्य में क्या योगदान है, उनकी क्या विचारधारा है। तो इन सब के बारे में हम विस्तार से पढ़ते हैं। और प्लेटो, अरस्तु, लोंजाइनस, यहाँ से तो हमेशा एक सवाल पक्का से पूछा जाता है। स्वच्छंदतावादी काव्यधारा से भी पूछा जाता है, वर्ड्सवर्थ और कोलरिज से संबंधित करके पूछ लिया जाता है। क्रोचे भी बहुत महत्वपूर्ण माने जाते हैं, टी एस इलियट भी बहुत महत्वपूर्ण माने जाते हैं। अब इतना विस्तृत जब पूरा का पूरा पाठ्यक्रम है तो हम इसको कैसे पढ़ें? तो जैसे जैसे आप इसे पढ़ेंगे और थोड़ा सा हम अपने मन में ये सोचें कि हमें कुछ नया जानने को मिल रहा है। जब हमारे मन में जिज्ञासा होती है तो वो जो बोरियत वाला टैगलाइन जो हम देते हैं कि बहुत ही बोरिंग सा पेपर है, कैसे हम इसको तैयार करें, वो धीरे धीरे दूर होना शुरू हो जाता है। शुरू शुरू में मैं अपनी बात करूँ तो मुझे भी ये थोड़ा सा लगा कि बहुत मुश्किल है, कैसे पढ़ेंगे, कुछ समझ ही नहीं आ रहा। लेकिन जब मैंने अपने मन में जिज्ञासा को महसूस किया कि हाँ, प्लेटो के बारे में मुझे जानना है, इतना नाम सुना है तो आखिर वो क्या सोचते थे, अरस्तु के बारे में मुझे जानना है, इतने प्रसिद्ध हैं कि इनकी बहुत सारी बातें हम सुनते रहते हैं, अपने आम जीवन में भी बहुत सारी बातें कहीं ना कहीं से हम सुनते रहते हैं। लोंजाइनस किस तरह की विचारधारा के व्यक्ति थे, जॉन ड्राइडन कैसे थे। जब ये बात मेरे मन में आई तो धीरे धीरे मुझे इनके बारे में जानने की इच्छा हुई और फिर धीरे धीरे मेरा इंटरेस्ट बनता चला गया। और इस तरह से मैंने इन सब के बारे में, इनकी विचारधारा के बारे में पढ़ना और जानना शुरू किया तो मुझे लगा कि इतना मुश्किल पेपर नहीं है, इतना बोरिंग पेपर नहीं है, क्योंकि जब हम पढ़ना ही नहीं चाहते या फिर हम बहुत ही कम समय उसको देते हैं या फिर बहुत जल्दबाजी में हम करना चाहते हैं तो कहीं ना कहीं वो बोरियत हर चीज़ में आ जाती है। तो जब हम सोचेंगे कि मुझे कुछ नया जानना है, मैं एमए कर रही हूँ और मेरी एमए के हिसाब से जानकारी भी होनी चाहिए। अब मान लीजिए कोई मुझसे पूछता है कि भाई आपने हिंदी में एमए की है, आप तो बहुत ही ज्ञानी और पंडित बन गए हैं, बहुत सारी जानकारी होगी, तो पाश्चात्य काव्यशास्त्र के बारे में आपने पढ़ा होगा, क्या आपने जॉन ड्राइडन के बारे में पढ़ा है? तो जब ऐसे सवाल हमारे सामने एमए करने के बाद आते हैं तो जब हम ब्लैंक हो जाते हैं, इसका मतलब एमए करने का कोई महत्व नहीं रह जाता। डिग्री सबको चाहिए, ठीक है, लेकिन डिग्री के साथ साथ अगर जानकारी भी होती है और वो जानकारी तभी आ सकती है जब हम जानना चाहते हैं। तो इस विचारधारा से जब मैंने पढ़ना शुरू किया तो मुझे ये पेपर ज़्यादा मुश्किल नहीं लगा। थोड़ा सा टाइम ज़रूर देना पड़ेगा, लेकिन आप इन सब के बारे में पढ़ेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे कि वर्ड्सवर्थ कैसे विचारधारा के व्यक्ति थे, कोलरिज जो उनके दोस्त हैं उन्होंने कौन सी पुस्तक लिखी है, किस विचारधारा से और किस तरह से वो काव्य के बारे में अपनी अवधारणाएं रखते थे। ऐसे क्रोचे के बारे में हम पढ़ेंगे, वो क्या सोचते थे। तो ये एक बहुत ही विस्तृत जानकारी यहाँ पर दी गई है, जिससे हमें पाश्चात्य काव्यशास्त्र को समझने का मौका मिलता है और पाश्चात्य काव्यशास्त्र का प्रभाव भारत पर कैसे पड़ा, भारत के साहित्य पर कैसे पड़ा, ये फिर हमें स्पष्ट होता हुआ चला जाता है। इसी तरह से जब हम समालोचना की बात करते हैं, नई समीक्षा की बात करते हैं, तो किस तरह से पाश्चात्य काव्यशास्त्र में समीक्षाएं की जाती थी और उसका प्रभाव भारत में भी पड़ता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल की हम बात करते हैं आलोचना के क्षेत्र में, रामविलास शर्मा जी की बात करते हैं, जहाँ से हमेशा एक सवाल पूछा जाता है। तो ये दोनों किस तरह से पाश्चात्य काव्यशास्त्र से प्रभावित है या हमारी जो विचारधारा है उसका प्रभाव पाश्चात्य काव्यशास्त्र पर कैसे पड़ा है, तो ये सारी बातें पढ़ने समझने के बाद ही हम ये समझ पाते हैं। भारतीय साहित्य की बात करते हैं तो रस चिंतन के बारे में हम विस्तार से पढ़ते हैं कि रस की परिभाषा कहाँ से आई, भरत मुनि ने किस तरह से रस को परिभाषित किया और आगे चलकर किन किन आचार्यों ने इनकी परिभाषा को विस्तार दिया या अपने विचार रखे। साधारणीकरण क्या होता है, जो बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है किसी भी काव्य को महसूस करने के लिए। काव्य का अधिकारी कौन होता है, सहृदय पाठक या श्रोता कौन होता है, तो ये जो बातें हैं वो हम गहन अध्ययन के माध्यम से ही प्राप्त कर सकते हैं। तो इसको आपको पूरी योजनाबद्ध तरीके से और समय रहते हुए इसको थोड़ा थोड़ा पढ़ते हुए और थोड़ी सी मन में जिज्ञासा होनी चाहिए कि हम जानना चाहते हैं कि जो साहित्य जिसकी हम बार बार बात करते हैं, हिंदी में हम बात कर रहे हैं, तो इसकी शुरुआत कैसे हुई है, पहले इसका स्वरूप क्या था, पाश्चात्य में किस तरह की विचारधारा थी और धीरे धीरे किस तरह से इसमें बदलाव आते आते आधुनिक युग तक किस तरह से साहित्य को हम किस दृष्टि से देखते हैं। आलोचना की बात करें तो आलोचना सिर्फ किसी की कृति में बुराइयाँ ढूंढना नहीं होता है। आलोचना का मतलब होता है निष्पक्ष रहकर उसकी सही और गलत दोनों ही पक्षों के ऊपर बातचीत करना। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामविलास शर्मा जी, इनकी दृष्टि कैसी रही है आलोचना के क्षेत्र में, नगेंद्र क्या सोचते थे, नंद दुलारे वाजपेयी जी क्या सोचते थे। तो ये बातें धीरे धीरे जब स्पष्ट होती चली जाती है और एमए करने के बाद मान लीजिए आप आगे चल के पीएचडी करते हैं तो उसमें ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि आपकी एमए में कितनी जानकारी है। अगर एमए के बाद आप नेट का पेपर करते हैं तो नेट के पेपर में ये सारी चीज़ें डिटेल में पूछी जाती है, तो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि कितने अच्छे से और रुचि लेकर हमने इसे पढ़ा है, गहन अध्ययन किया है। तो समय अभाव है, लेकिन समय अभाव चाहे कितना भी क्यों ना हो, हम थोड़ा समय अवश्य निकाल सकते हैं, क्योंकि जब हम एमए कर रहे हैं, जॉब भी कर रहे हैं, काम भी कर रहे हैं, तो हमारे दिमाग में ये तो ज़रूर रहता है कि मुझे इस पेपर को पढ़ना है और पास करना है। तो पास करना है तो कहीं ना कहीं हम पाँच से दस मिनट, आधा घंटा या जैसे भी हम मैनेज कर पाते हैं, अगर लगातार हम पढ़ते हैं, शुरुआत से हम पढ़ते हैं, तो दिक्कत बिल्कुल भी नहीं आती है। और मुझे लगता है पाँच से दस मिनट या पंद्रह से बीस मिनट हर कोई व्यक्ति निकाल सकता है, चाहे वो काम पे जाने वाला क्यों ना हो। हिंदी में जो आलोचना है उसके बारे में विस्तार से यहाँ पर एक इकाई दी गई है और यहाँ से सवाल भी पूछे जाते हैं। साहित्य की आधुनिक अवधारणा क्या है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी को केंद्र में रखकर आलोचना की बात की जाती है कि शुक्ल जी से पहले जो आलोचना थी और उनके समय में जो आलोचना उन्होंने की और उनके बाद की जो आलोचना है वो किस तरह से अलग है। जैसे प्रेमचंद जी का एक बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है जिनके आधार पर हम मानते हैं कि प्रेमचंद से पहले जो कहानियाँ लिखी गई, प्रेमचंद कालीन जो कहानियाँ हैं और प्रेमचंद के बाद की जो कहानियाँ हैं।
इसी प्रकार से शुक्ल जी को एक मील का पत्थर माना जाता है हिंदी आलोचना में, और हिंदी आलोचना उनके बिना पूरी हो भी नहीं पाती है। आगे चलकर हिंदी में मार्क्सवादी आलोचना की बात करते हैं तो डॉक्टर रामविलास शर्मा जी का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। इनसे संबंधित भी एक सवाल अवश्य पूछ लिया जाता है। और साहित्य की जो अलग अलग विधाएँ हैं, कहानी जो है हमारी, नाटक है, उपन्यास है, इसके बारे में भी एक छोटी टिप्पणी पूछ ली जाती है। तो इस तरीके से ये विस्तृत पाठ्यक्रम है, सौ अंक के लिए आपका आता है और इसमें इतनी सारी जानकारी है कि अगर आप साहित्य को समझना चाहते हैं तो ये पेपर आपके हर सवाल का जवाब देने वाला है। अगर आप नेट करना चाहते हैं तो ये पेपर आपकी महत्वपूर्ण तैयारी के लिए अभी से शुरुआत कर रहा है। अगर आप पीएचडी करना चाहते हैं किसी भी एक विषय को लेकर तो ये जो जानकारी है वो आपके काम आने वाली है। अगर आप लेक्चरर बनना चाहते हैं तो ये जो पूरी जानकारी आप गहन अध्ययन के माध्यम से प्राप्त करेंगे, अपने विद्यार्थियों को जब आप पढ़ाएंगे तो आप एक आत्मविश्वास का अनुभव करेंगे। तो जब भी हम पढ़ते हैं, समय चाहे कम हो, समय चाहे ज़्यादा हो, लेकिन पढ़ने का जो विचार है वो ये होना चाहिए कि हम कितना जानना चाहते हैं। साथियों, इस सोच के साथ आप पढ़ेंगे कि आप जानना चाहते हैं किस तरह से साहित्य का विकास हुआ है, भारत में साहित्य की क्या विचारधारा है, पाश्चात्य साहित्य की किस तरह से विचारधारा है, तो ये आपको बिल्कुल भी मुश्किल नहीं लगने वाला है। हाँ, अगर हम जनरली बात करें, साधारण तौर पर बात करें तो इसको मुश्किल माना जाता है, बोरिंग भी माना जाता है, इसमें नंबर भी कम मिलते हैं, लेकिन आप इस धारणा को, अवधारणा को गलत साबित कर सकते हैं। थोड़ा-थोड़ा आप पढ़ते रहेंगे, खुश होकर पढ़ते रहेंगे और धीरे-धीरे पढ़ते रहेंगे तो इस पेपर में सत्तर से ऊपर अंक आप बड़े आराम से प्राप्त कर सकते हैं। और साथ में आपको जो खुशी होगी कि इतने मुश्किल पेपर में जिसमें सभी विद्यार्थियों के चालीस से पचास अंक आ रहे हैं, साठ अंक आ रहे हैं, उसमें आप सत्तर से ऊपर अंक ले रहे हैं और साथ में आपको जानकारी भी मिल रही है और जो आपकी आगे काम आने वाली है। तो ये बात अगर मन में आप बिठा लेते हैं तो इस पेपर में आप बड़े आराम से तैयारी कर सकते हैं, कुछ भी मुश्किल नहीं है। और जाहिर सी बात है कि बीए करने के बाद आप एमए कर रहे हैं तो इतना पाठ्यक्रम पढ़ने की आदत तो हमें हो ही जाती है, इतना समय तो हम निकाल ही सकते हैं। आइए अब इस प्रश्न पत्र को देख लेते हैं। जो बातचीत हम कर रहे थे पाठ्यक्रम के बारे में, क्या वो सही है या नहीं है, यहाँ से स्पष्ट हो जाता है। तो यहाँ पर कुल पाँच प्रश्नों के उत्तर देने हैं और यहाँ पर प्रत्येक खंड से, यानी कि खंड क और खंड ख, दो खंड है, तो पहले में से आप दो अवश्य उत्तर देंगे दो प्रश्नों के, और दूसरे में से दो अवश्य देंगे, और कुल पाँच देने हैं तो एक आप इसमें से भी दे सकते हैं या फिर एक आप इसमें से भी दे सकते हैं। यानी कि एक खंड से आप तीन प्रश्न देंगे और एक खंड से आप दो देंगे। आप देख लीजिए इससे आपने तीन प्रश्नों को हल करना है या इससे आपने करना है। तो ये बात आपको स्पष्ट होनी चाहिए। कई बार हमें ध्यान नहीं होता है, हम इंस्ट्रक्शन पढ़ते नहीं हैं और इसलिए हम एक ही खंड से, मान लीजिए आपने चार प्रश्नों का उत्तर दे दिया और एक इसमें आपने दिया, तो आपका यहाँ पर एक प्रश्न चेक नहीं किया जाएगा। तो इन बातों का भी आपको ध्यान रखना है। शेष एक प्रश्न का उत्तर किसी भी खंड से दिया जा सकता है, यानी कि खंड क से आप तीन दे सकते हैं या फिर खंड ख से आप टोटल तीन दे सकते हैं।
सभी प्रश्नों के अंक समान हैं, यानी कि 20-20 अंक के हिसाब से दिए गए हैं। तो बहुत ही विस्तृत आपने उत्तर लिखना है। 20 अंक बहुत ज़्यादा होते हैं और पूरी बातें स्पष्ट करके आपको लिखनी होती हैं। तो खंड क आप देख सकते हैं, यहाँ पर दो उत्तर तो आपको देने ही देने हैं, और अगर आपको लगता है कि एक और प्रश्न का उत्तर आप इस खंड से देना चाहते हैं तो एक यहाँ से भी दे सकते हैं, या फिर अगर आपको लगता है कि ये मुश्किल सवाल है, मैं नहीं कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगी, तो आप खंड ख से भी एक उत्तर दे सकते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं, संस्कृत आचार्यों द्वारा प्रतिपादित काव्य लक्षणों की चर्चा करते हुए पंडित राज जगन्नाथ द्वारा बताए गए काव्य लक्षण का निरूपण कीजिए। तो काव्य लक्षण के बारे में, काव्य चिंतन के बारे में ये जो बातें हैं ये सारी आप पढ़ेंगे। पहले खंड में आप पढ़ते हैं और वहाँ पर पंडित राज जगन्नाथ ने किस तरह से ये काव्य लक्षण है इनके बारे में जानकारी दी है, वो आपने विस्तार से लिखनी है। अब आप देख रहे हो बीस अंक के हिसाब से लिखना है, यानी कि पूरा विस्तार से आपने लिखना है। काव्य लक्षण होते क्या हैं इनके बारे में, छोटे काव्य लक्षण काव्य लक्षण होते क्या हैं इनके बारे में बाकी आचार्यों के क्या मत है, थोड़ा थोड़ा विस्तार हम दे सकते हैं। और फिर बाद में ज़्यादा विस्तार हम किसके बारे में बताएंगे, जगन्नाथ जी के बारे में। आगे आपसे पूछा गया है, प्रतिभा और कल्पना के साम्य वैषम्य पर विचार करते हुए सृजन क्रम में उनकी भूमिका का महत्व बताइए। जब हम काव्य की रचना करते हैं तो प्रतिभा और कल्पना इनमें कितनी समानता होती है और कितनी विषमता होती है, कि प्रतिभा कहाँ कहाँ काम आती है और कल्पना कितनी काम आती है, तो इसके बारे में पूरा आपने विस्तार से बताना है। और जब हम 20 नंबर के हिसाब से लिखेंगे तो जो आचार्य हैं उनके क्या मत रहे हैं, वो प्रतिभा के बारे में क्या मानते हैं, कल्पना का कितना महत्व मानते हैं, तो उनके मत देते हुए उदाहरण के तौर पर हम अपने उत्तर को स्पष्ट कर सकते हैं। अलंकार संप्रदाय की शक्ति और सीमाओं पर प्रकाश डालिए। अलंकार संप्रदाय एक पूरा संप्रदाय है जिसमें बहुत सारे आचार्यों ने अपने विचार रखे हैं और किस तरीके से इसकी क्या-क्या शक्ति है, क्या-क्या सीमाएं हैं, वो पूरा विस्तार से आपको 20 अंक के हिसाब से लिखना है। तो जब आप पाठ्यक्रम पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा किस तरीके से आपने लिखना है। संस्कृत और हिंदी आचार्यों की साधारणीकरण बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बार-बार पूछा जाता है, टिप्पणी के रूप में पूछ लिया जाता है या सीधा सवाल के रूप में पूछ लिया जाता है। साधारणीकरण संबंधी चिंतन पर प्रकाश डालिए। तो संस्कृत के जो आचार्य हैं और हिंदी के जो आचार्य हैं वो साधारणीकरण के बारे में क्या-क्या सोचते हैं, क्या-क्या परिभाषाएं उन्होंने दी है, साधारणीकरण कब होता है, तो ये पूरा विस्तार से आपको लिखना है। हिंदी आलोचना में आचार्य रामचंद्र शुक्ल के योगदान का उल्लेख कीजिए। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, हर बार लगभग पूछ लिया जाता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के बिना हिंदी आलोचना की हम बात ही नहीं कर सकते। इनको आधार में रखकर इनसे पहले की आलोचना की बात की जाती है, इनके युग की आलोचना की बात की जाती है और इनके बाद की आलोचना की बात की जाती है। तो यहाँ पर हम पूरा विस्तार से लिख सकते हैं। इस खंड से कोई भी तीन प्रश्न आप हल कर सकते हैं, लेकिन दो तो आपको करने ही करने हैं। तो यहाँ पर खंड ख आ जाता है आपका। और पाश्चात्य काव्यशास्त्र की जो हम बातचीत कर रहे थे, प्लेटो और अरस्तु की विचारधारा के अंतर को स्पष्ट कीजिए, क्योंकि प्लेटो इनके गुरु हैं, अरस्तु इनके शिष्य हैं और इनकी विचारधारा में कुछ समानताएं हैं लेकिन बहुत सारी विषमताएं हैं।
आपको स्पष्ट करना है कि कौन कौन से विचार उनके समान हैं और कौन कौन से विचार उनके बिल्कुल अलग हैं। अरस्तु ने प्लेटो के आक्षेपों का समाधान किस प्रकार किया है, तो ये सारी बातें आपको स्पष्ट करनी है। वर्ड्सवर्थ की काव्य भाषा बहुत ही महत्वपूर्ण है, बार बार यहाँ से सवाल पूछा जाता है। और वर्ड्सवर्थ ने काव्य भाषा के बारे में कौन सी मान्यताएं थी, कौन सी उनकी विचारधारा थी, वो पूरा विस्तार से आपको बताना है। टी एस इलियट की परंपरा और प्रज्ञा संबंधी अवधारणा पर प्रकाश डालिए, बार बार पूछा जाता है, क्योंकि जब हम पाश्चात्य काव्यशास्त्र पढ़ते हैं तो इन सभी के जो नाम है बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाते हैं और इनकी विचारधारा हमें विस्तार से पढ़ने की आवश्यकता है। स्वच्छंदतावाद से आप क्या समझते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। जैसे साधारणीकरण पूछा जाता है, ऐसे ये भी बार बार पूछा जाता है। स्वच्छंदतावाद से आप क्या समझते हैं और उनकी प्रमुख प्रवृत्तियों पर उल्लेख कीजिए। तो बहुत सारे जो विचारक हैं उन्होंने अपने अपने विचार दिए हैं, अपने अपने मत दिए हैं और किस हिसाब से इसको परिभाषित किया है, जब आप पढ़ेंगे पाठ्य पुस्तक में तो वहाँ से आपको समझ आ जाएगा। और यहाँ पर प्रश्न संख्या दस देख सकते हैं, यहाँ टिप्पणियाँ पूछी जाती हैं, तो टिप्पणियाँ आप देख सकते हैं दस दस नंबर के हिसाब से दो टिप्पणियों पर आपने उत्तर लिखना है। शब्द शक्ति क्या होती है, आपने अभिधा शब्द शक्ति, लक्षणा और व्यंजना शब्द शक्ति के बारे में सुना होगा, तो वहाँ विस्तार से आप बताएंगे दस नंबर के हिसाब से। मार्क्सवादी आलोचना रामविलास शर्मा जी के संबंध में आप बता सकते हैं। ध्वनि सिद्धांत क्या है इसके बारे में आप बताएंगे। अस्तित्ववाद क्या होता है, तो किन्हीं भी दो के बारे में आपने टिप्पणी लिखनी है और इस तरीके से इस खंड से आप दो प्रश्न तो हल करेंगे ही करेंगे। अगर आपको लगता है कोई तीसरा प्रश्न भी आप हल कर सकते हैं तो तीसरा भी आप यहाँ से कर सकते हैं। कुल तीन प्रश्न आप यहाँ से हल करते हैं तो दो आपके पहले वाले खंड से हल हो जाते हैं और कुल आपको कितने प्रश्न हल करने हैं, पाँच, और पाँच आपके बीस बीस अंक के हिसाब से कितने हो जाते हैं, सौ अंक के लिए। तो इस तरीके से आप अपनी योजना बना सकते हैं। पढ़ना आपको ही पड़ेगा, मैंने सिर्फ बातचीत की है, थोड़ा सा बताने की कोशिश की है अपने अनुभव के आधार पर कि किस तरीके से हम इसकी तैयारी कर सकते हैं, किस तरह से हम सोच सकते हैं। क्योंकि जब शुरू शुरू में हमारे पास ये प्रश्न पत्र आता है, इस पेपर के बारे में हम सोचते हैं तो हमें ज़्यादा अनुभव नहीं होता है, हमने इसकी तैयारी नहीं की होती है, तो कोई भी अगर हमें थोड़ा सा भी बता देता है तो वहाँ से बहुत सहायता मिल जाती है। आशा करती हूँ आपको जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ किसी नए वीडियो में। तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और खुश होकर अभ्यास करते रहिए, कुछ ना कुछ पढ़ते रहिए और साथ में अपनी तैयारी करते रहिए। आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, धन्यवाद और आभार।